Hello everyone, this is Mangal Sikarwar and watching English Way Academy. आज ग्रामर के रिवीजन सेक्शन में आपको पढ़ाने वाला हूं Preposition. Preposition को हिंदी में कहा जाता है संबंध सूचक अव्यय, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। Preposition का प्रयोग किसी नाउन अथवा प्रोनाउन के पहले होता है, नाउन या प्रोनाउन के से पहले यूज किया जाता है, इसलिए इसका नाम पड़ा है Preposition. मतलब प्री और पोजीशन से मिलकर बनाया है, इसलिए इसे कहते हैं Preposition. मतलब प्री माने होता है पहले और पोजीशन माने होता है रखना या स्थापित करना। तो नाउन और प्रोनाउन के हमेशा पहले लिखा जाता है Preposition को, इसलिए इसका इंग्लिश में नाम पड़ा है Preposition. अब हिंदी में भी समझ लेते हैं। हिंदी में से कहा जाता है संबंध सूचक अव्यय। अब संबंध सूचक अव्यय क्यों है? क्योंकि वाक्य के एक हिस्से का दूसरे हिस्से से संबंध बताता है ये शब्द, इसलिए इसे कहा जाता है संबंध सूचक शब्द या संबंध सूचक अव्यय, क्योंकि एक ही वाक्य में इसे यूज किया जाता है। कंजंक्शन और Preposition में अक्सर लोग कंफ्यूज होते हैं। कंजंक्शन का सीधा सीधा अर्थ है, कंजंक्शन को कहा जाता है संयोजक, जो कि दो वाक्यों को संयोजन करता है, दो वाक्यों को जोड़ने का काम करता है। जबकि Preposition एक ही वाक्य में यूज किया जाता है, एक ही वाक्य में प्रयोग करते हैं, वाक्य के एक हिस्से का दूसरे से संबंध बताता है। एग्जाम्पल से हम समझ लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है आई राइट विद पेन, तो इसके बिना इसका कोई अर्थ नहीं है, मैं पेन से लिखता हूँ। अगर विद को हटा के देखते हैं तो इसमें से से शब्द को हटा के देखें तो इसका मतलब निकलेगा मैं कलम लिखता हूँ, तो ये बिल्कुल अलग निकलता है। या फिर मैं पेन लिखता हूँ, ये बिल्कुल अब इस सेंटेंस का कोई भी अर्थ नहीं निक-, निकल रहा है। इसी तरह से अगला सेंटेंस है a snake was killed by me, मेरे द्वारा एक सांप मारा गया। तो अगर मैं कहता हूँ a snake was killed me, तो इसका मतलब हो जाएगा कि सांप ने मुझे मारा, या फिर इस सेंटेंस का कोई अर्थ होगा भी नहीं। तो बाई ने लगकर यहाँ पर, बाई जो लगा है, बाई ने यहाँ पर लगकर क्या काम कर दिया, यहाँ पर बाई ने काम किया है, एक वाक्य के एक हिस्से का दूसरे से संबंध स्थापित किया है। अ स्नेक वॉज किल्ड का मी से क्या संबंध है वो बाई ने बताया है। ठीक उसी तरह से आई राइट विद पेन, तो यहाँ पर आई राइट का पेन से क्या संबंध है वो विद ने बताया है, इसलिए ये हो रहा है यहाँ पर इसे कहते हैं संबंध सूचक अव्यय, वाक्य के एक हिस्से का दूसरे से संबंध स्थापित कर रहा है। और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर पेन से पहले यूज किया गया है विद, तो यहाँ पर ये Preposition भी हो गया इंग्लिश के अकॉर्डिंग, मतलब Preposition नाउन या प्रोनाउन से पहले यूज कर, किया जाता है। तो पेन यहाँ पर नाउन है, पेन से पहले पेन लगाया है, पेन यहाँ पर नाउन है उससे पहले विद लगाया गया है Preposition, और मी यहाँ पर प्रोनाउन है, मी से पहले बाई लगाया गया है। The stick fell from the Hand, the stick fell from the hand. तो यहाँ पर फ्रॉम लगा है, देख सकते हैं यहाँ पर फ्रॉम लगा है और जो कि हैंड से पहले लगा है। हैंड यहाँ पर नाउन है, हैंड से पहले लगा है। तो ये तो आपने समझा कि प्रेपोजिशन होता क्या है। अब हम देखेंगे Kinds of Preposition. Preposition कितने प्रकार के होते हैं। यहाँ पर इंग्लिश में देखा जाए तो पांच तरह के लगभग प्रेपोजिशन होते हैं। एक होता है सिंपल प्रेपोजिशन, ठीक है, जिसे सिंपली यूज करते हैं। एक होता है कंपाउंड प्रेपोजिशन, जिसे मिला जुला कम <laughs> प्रेपोजिशन है। और एक होता है डबल प्रेपोजिशन, जिसमें दो प्रेपोजिशन आपस में जुड़े होते हैं। और एक होता है पार्टिसिपल प्रेपोजिशन और एक होता है फ्रेजल प्रेपोजिशन या फिर फ्रेज प्रेपोजिशन भी कहा जा सकता है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिए होते हुए हैं। यहाँ पर सिंपल प्रेपोजिशन जैसे कि एट, बाय, इन, टू, इस तरह के प्रेपोजिशन को सिंपल प्रेपोजिशन की कैटेगरी में रखा जाता है। कंपाउंड प्रेपोजिशन की बात करें तो कंपाउंड क्योंकि एक से ज़्यादा शब्दों से मिलकर बना है तो उसको कहा जाता है कंपाउंड प्रेपोजिशन। जैसे कि बिलो, बिसाइड, बिटवीन, मतलब इसको बोलते समय में दो टुकड़े हो रहे हैं तो कंपाउंड प्रेपोजिशन इसे बोला जाएगा। मतलब दो शब्दों से दो ध्वनि वाले शब्द हैं उसे कंपाउंड प्रेपोजिशन कहा जाएगा। अब है डबल प्रेपोजिशन, इसमें जो दो प्रेपोजिशन की स्थिति बन रही है उसे कहा जाएगा डबल प्रेपोजिशन। जैसे कि फ्रॉम बिहाइंड, ये फ्रॉम और बिहाइंड दो से मिलकर बना। फ्रॉम आउट, ये फ्रॉम और आउट दो से मिलकर बना। तो इस तरह के प्रेपोजिशन को डबल प्रेपोजिशन कहा जाता है। चौथे प्रकार का प्रेपोजिशन है पार्टिसिपल प्रेपोजिशन। पार्टिसिपल मतलब ये किसी ये प्रेपोजिशन है जो कि वर्ब की पार्टिसिपल फॉर्म से यूज किया गया है। जैसे कंसर्निंग जो कि कंसर्न से बना है, पेंडिंग जो कि प्रेजेंट पार्टिसिपल से बना है, कंसिडरिंग जो कि प्रेजेंट पार्टिसिपल से बना है। फ्रेज प्रेपोजिशन, फ्रेज प्रेपोजिशन मतलब एक से ज़्यादा शब्दों से मिलकर बना है उसे फ्रेज प्रेपोजिशन कहेंगे। दो शब्द या तीन शब्दों से मिलकर बना है, जैसे कि by means of, because of, with a view to, या फिर in opposition to, instead of, on behalf of, in front of. इस तरह के प्रेपोजिशन को फ्रेजल प्रेपोजिशन या फ्रेज प्रेपोजिशन कहा जाता है। अब हम प्रेपोजिशन के यूजेज को देख लेते हैं, किस तरह से करेक्टली प्रेपोजिशन को यूज किया जाता है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं प्रेपोजिशन में एट को। सबसे पहले एट को पढ़ेंगे, कहाँ कहाँ यूज किया जाता है एट। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर कहाँ यूज करते हैं। इसका प्रयोग निश्चित समय बताने के लिए प्रयोग किया जाता है, निश्चित समय से पहले। जैसे ही केम एट सिक्स ओ क्लॉक, हमने समय का नाम लिया तो यहाँ पर हमने लगा दिया एट, एट सिक्स ओ क्लॉक। इसी तरह से our office starts at ten A M, हमारी ऑफिस दस बजे शुरू होती है। तो छः बजे, दस बजे ऐसे समय बताने के लिए जो समय का पर्टिकुलर नाम दिया है तो उससे पहले आठ एट लगाते हैं। वी केम एट नून, हम दोपहर में आते हैं।
तो इसी तरह से she will go at night, वह रात में जाएगी। तो ये हुआ निश्चित Preposition हुआ। और इस तरह से कहाँ यूज कर रहे हैं, निश्चित समय के साथ में यूज करते हैं। दूसरा यूज है इसका, इसका प्रयोग शहर गांव के लिए यूज किया जाता है। छोटे शहर छोटे गांव की स्थिति में यूज करते हैं। We live at Janakpuri, तो जनकपुरी एक मोहल्ला है तो वहाँ पर यूज किया दिल्ली का। इसी तरह she was born at Punjab Bagh, तो यहाँ पर यूज करते हैं। शहर के किसी मोहल्ले के या शहर, शहर के किसी कस्बे या शहर से का के लोकल हिस्से का के लिए यूज करते हैं हम एट को। और जबकि बड़े शहर की बात की जाए तो वहाँ पर हम यूज करते हैं Preposition in को। तो यहाँ लिखा है, फिर से एक एग्जाम्पल दिया है, छोटे स्थान को सूचित बत-, करने के लिए एट को प्रयोग किया जाता है। He lives at Punjabi Bagh in Delhi, वो दिल्ली में पंजाबी बाग में रहता है। तो दिल्ली बड़ा था यहाँ पर, इसलिए दिल्ली से पहले हमने यूज किया है इन और पंजाबी बाग से पहले हमने यूज किया है एट। तो ये हैं अगला रूल क्या कह रहा है, हाउस, रेसिडेंट, रोड आदि के लिए एट यूज किया जाता है हाउस के पहले। जैसे कि Meena resident at Safdarjung enclave, ये घर का नाम है उसके, तो घर के नाम से पहले एट यूज किया। ऐसे ही the ministry of defence is at South Avenue, तो साउथ एवेन्यू एक घर का नाम है तो इसलिए एट यूज किया। ऐसे ही the office of BJP is at Ashoka road, यहाँ पर रोड से पहले यूज किया गया है, अशोका रोड पर ऑफ, अ, बीजेपी का ऑफिस है। डायरेक्शन से पहले हम यूज करते हैं Preposition At को। जैसे कि she is looking at me, वह मेरी तरफ देख रही है, मुझे देख रही है, तो यहाँ पर एट मी मेरी तरफ मतलब मेरी तरफ का डायरेक्शन है, इसलिए आर्टिकल, इसलिए यहाँ पर एट Preposition यूज किया है। ऐसे ही the soldier aimed his gun at enemy, सिपाही ने दुश्मन पर निशाना साधा, तो यहाँ पर फिर से एट लगा एनिमी के साथ। अब हम देख सकते हैं उम्र के बोध के लिए भी एट का प्रयोग करते हैं। जैसे Ram left school at ten, यानी कि राम ने दस साल की उम्र में स्कूल छोड़ दिया, तो यहाँ पर एट लगा दस से पहले दस उम्र के लिए। She was married at twenty five, उसकी शादी पच्चीस साल की उम्र में हुई, तो यहाँ पर मैं के अर्थ में एट लगा उम्र के लिए। ऐसे ही लिखा है किसी वस्तु का मूल्य बताने के लिए एट का प्रयोग करते हैं, कीमत बताने के लिए। Potato sells at rupees five a kilo, potato पाँच रुपए किलो कीमत पर बेचे हैं, तो यहाँ पर एट लगाया रुपीज़ के साथ में, कीमत के साथ में। I got this pen at ten, मतलब मैंने ये पेन दस रुपये में खरीदा, तो मैं का अर्थ यहाँ पर दे रहा है। स्पीड बताने के लिए भी एट का यूज करते हैं, गति स्पीड बताने के लिए। जैसे कि the bus is running at forty kilometres an hour, bus 40 kilometre प्रति घंटा की स्पीड से चल रही थी। इस तरह से एक और एग्जांपल दिया है, she ran at two kilometres an hour, वो एक घंटे में दो किलोमीटर की स्पीड से दौड़ी। आगे है, कारण का भाव प्रकट करने के लिए एट का प्रयोग करते हैं। कारण का भाव प्रकट करने के लिए I was surprised at his behaviour, मैं उसके व्यवहार से आश्चर्यचकित था। सरप्राइज एट हिज बिहेवियर, तो एट को यूज किया हमने कारण का भाव बताने के लिए। अब लिखा है he was delighted at his success, वह उसकी सफलता पर प्रसन्न था, तो यहाँ पर भी कारण का भाव बताया गया है। ठीक इसी तरह से एट से स्थायी रूप से कार्य में लगे रहने का बोध होता है। जैसे कि दे आर एट वर्क, वो काम पर हैं, तो यहाँ पर स्थायी रूप से काम का बोध हो रहा है। Boys are at play, boys खेल में हैं, खेल पर है या खेल में हैं, तो यहाँ भी काम का बोध हो रहा है, स्थायी रूप से खेल रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर एट का यूज हो रहा है। इसी तरह से अगला रूल है, किसी त्यौहार के समस्त पीरियड के लिए एट का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि people white wash their houses at Diwali, लोग अपने घरों को दिवाली पर वाइट वॉश करते हैं। मतलब यह है यहाँ पर पूरे दिवाली त्यौहार के दौरान ये काम किया जाता है, तो इसलिए ये यूज किया जाता है, यहाँ पर एट यूज कर रहे हैं। शैल स्टे एट होली, मैं होली पर घर पर ही रहूँगा, तो यहाँ पर भी एट यूज किया गया है। एट का प्रयोग डाउन, नून, नाइट, मिडनाइट के लिए भी होता है। यहाँ पर जो पहर है उनके साथ में एट का प्रयोग होता है। I got up at dawn, I slept at noon, Ram works at night, the train left at midnight. यहाँ पर नाइट के बारे में थोड़ा सा कंफ्यूजन ऐसा है कि नाइट में एक पर्टिकुलर आवर की बात की जाए तो एट लगाते हैं, लेकिन नाइट के साथ में इन भी लग जाता है। एट के बारे में एक और ख़ास बात, यहाँ देखिए आश्चर्य के अर्थ में एट का प्रयोग होता है। जैसे astonished at, surprised at, amazed at, alarmed at, wondered at. अब देखेंगे preposition in के बारे में। देखिए इन का प्रयोग कहाँ किया जाता है, इन अर्थ देता है मैं का, और इसे कहाँ यूज करते हैं। पहला नियम देखिए यहाँ पर, इसका प्रयोग बड़े शहरों, प्रांतों, देशों एवं महादेशों के साथ होता है। जैसे Lalita lives in Durgapur, Ahmedabad is in Gujarat, Denmark is in Europe, we live in India. तो इस तरह से इन में के अर्थ में यूज होता है। फिर दूसरा नियम है किसी निश्चित स्थान, संस्था, कमरा के साथ इनका प्रयोग होता है मैं के अर्थ में। The teacher is in his in the school, teacher school में है तो निश्चित स्कूल है। Students are in the hostel, students hostel में है। My mother is in the kitchen, तो यहाँ पर इन लग रहा है किचन के साथ में। समय बताने के लिए भी इनका प्रयोग किया जाता है। She will come in evening, he will finish the work in two hours, I shall come back in a week. तो अ वीक, टू आवर्स, इवनिंग, ये समय बताया जा रहा है। अब कोई स्थिति या संदर्भ बताने के लिए भी इनका यूज किया जाता है। ही इज इन पॉवर्टी, वो गरीबी में है, तो यहाँ पर गरीबी एक स्थिति है। Mister Kumar is an honest man in my opinion, Mister Kumar मेरी राय में एक ईमानदार व्यक्ति हैं। अब देखिए अगला रूल, पोशाक और वेशभूषा के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। She was in sari, वह साड़ी में थी, तो ये हो गया। They were in white dresses, वो वाइट ड्रेसेस में थे, फिर से इन हो गया। अवस्था व्यक्त करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। जैसे he is in good health, वो अच्छे स्वास्थ्य में है, तो इन यूज किया। He was born in richness, वो उसका जन्म अमीरी में हुआ, इन यूज किया गया। इसी तरह से साधन, स्थायी कार्य तथा पेशा बताने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। It is written in ink, यानी कि इसे इंक से लिखा गया है। तो book is printed in two colours, अब दो रंगों में लिखी गई है। इसी तरह से he is in the army, ink से लिखा गया है, किताब दो कलर में लिखी गई है, तो यहाँ पर साधन बताया गया। और स्थायी कार्य और पेशा के लिए यहाँ पर आर्मी यूज किया गया, तो यहाँ पर इनको यूज किया गया। तो आज के वीडियो में हमने जाना कि preposition kya hote hain और प्रीपोजिशन के Kinds कितने होते हैं। एट और इन दो प्रीपोजिशन के बारे में हमने सीखा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको टाइम पर हमारे वीडियोज के नोटिफिकेशन मिल जाया करें। So that's enough for today, thanks for watching video.